एक तरफ ईरान और दूसरी तरफ दक्षिण कोरिया। ईरान ने दक्षिण कोरिया का एक जहाज़ जो है वो सीज कर लिया है, यानी कि जब्त कर लिया है, और इसके बदले ईरान ने दक्षिण कोरिया से खरबों डॉलर रुपए की मांग की है। लेकिन ये खरबों डॉलर की मांग की बात आई कहाँ से, इसके लिए थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा, यानी कि 5 जनवरी 2021। जी हाँ, 5 जनवरी 2021 को ही ईरान की सेना ने दक्षिण कोरिया के इस जहाज़ पर कब्जा किया और अगर जहाज़ के मालिक की बात माने तो उसके अनुसार ईरान की सेना ने जबरन जहाज़ को ईरान की तरफ मोड़ने के लिए कहा। हालांकि इस पूरे प्रकरण पर ईरान का स्पष्टीकरण भी आया है। स्पष्टीकरण में कहा गया है कि ऐसा ईरान ने इसलिए किया क्योंकि फारस की खाड़ी और जल डमरू मध्य के बीच इस जहाज़ की वजह से, इस टैंकर की वजह से, दक्षिण कोरियाई टैंकर की वजह से प्रदूषण फैल रहा था। लेकिन विशेषज्ञों की माने तो सिर्फ प्रदूषण की वजह से ही ईरान ने यह कदम नहीं उठाया है, बल्कि उसने यह कदम दक्षिण कोरिया और अमेरिका पर दबाव बनाने के लिए उठाया है। और रही खरबों डॉलर रुपए की बात, तो ऐसा इसलिए क्योंकि दक्षिण कोरिया के पास खरबों ईरानी डॉलर जब्त है और उसे निकालने की फिराक में ईरान है, क्योंकि अमेरिका ने ईरान के परमाणु हथियार को और सशक्त करने की मांग को अभी फ़िलहाल टाला हुआ था। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि ईरान ने यह चाल जो चली है वो काफ़ी हद तक इस मामले में सफल होंगे। आगे की जानकारी जानने के लिए पढ़ें यहाँ मेरी पूरी खबर।